दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज के वीडियो में हम कवर करेंगे भारत की पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित टॉप 40 क्वेश्चन आंसर्स। देखिए, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं, कोई भी ऐसा कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं है दोस्तों जिसमें पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित क्वेश्चन ना पूछे जाते हों। तो ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं इसमें दोस्तों जो क्वेश्चंस लिए हैं ना आज, वो इससे बाहर क्वेश्चन कभी भी नहीं पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से पूरा एंड तक देखना, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी सीजीएल की कर रहे हैं, अभी SSC GD का एग्जाम चल रहा है, हर शिफ्ट में 2-3 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और हाँ, एक काम जरूर करना है, पूरी वीडियो को देखिए। 40 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या रहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 1951 से लेके 56 तक। तो ये आपसे क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी भी पूछा गया था एग्जाम में, कौन सी पंचवर्षीय योजना हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित है? तो बताइए जल्दी से मेरे प्यारे दोस्तों, ये प्रथम यानी कि फर्स्ट पंचवर्षीय योजना ही आधारित है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आता है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था, यानी कि किस क्षेत्र पर जोर दिया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कृषि विकास पर, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है। सारे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। ये क्वेश्चन नंबर 4 है, दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो दूसरी पंचवर्षीय में बिल्कुल दो-, दोस्तों सीक्वेंस में लगाया है ये, ठीक है ना, जहां जहां से क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे इसमें चीजें कवर कराई गई हैं। वीडियो अच्छी लगे ना तो दिल से लाइक कर देना एक। क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। 1956 से 61 तक दोस्तों हमारी चली है दूसरी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन दोस्तों आता है, कौन सी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी? Very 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 important, mark कर लेना, 100% पूछे जाने वाला क्वेश्चन एग्जाम में अभी भी पूछा गया था ये। पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी सेकंड पंचवर्षीय योजना, ठीक है। जिस पर ये वेरी वेरी लिख दो ना, उसको रट लेना, कैसे भी कर लेना, एग्जाम में पूछा जाएगा वो क्वेश्चन, देख लेना आप लोग। चलिए देखिए, एक और चीज़ यहाँ पर दोस्तों जानने वाली है कि 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की इसी प्रकार से मैंने एक PDF बनाई है जिसमें आपको सब कुछ कवर कराया गया है, history, geography, polity, economics, uh, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK के 1000 क्वेश्चन, यानी कि आपको सब कुछ मिल जाता है जो एग्जाम में पूछा जाता है इस PDF में। इस PDF को आप कैसे परचेज कर सकते हैं, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, हमारी वेबसाइट पर है और व्हाट्सअप नंबर पर भी मिल जाएगा। ये किस किस के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों? कोई भी एग्जाम जिसके लिए आप लूसेंट पढ़ते हैं, लूसेंट के कोई भी इक्विवेलेंट बुक पढ़ते हैं, तो आप इस PDF को परचेज करके पढ़ लीजिए, क्योंकि इसमें दोस्तों केवल सेलेक्टिव चीज़ें दी गई है। 90% सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन रखना ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र पर अधिक जोर दिया गया था? तो दोस्तों छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, औद्योगिक विकास पर, ठीक है ना, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर। चलिए सातवां क्वेश्चन आता है, तीसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। अब तीसरी पंचवर्षीय योजना पर आ चुके हैं हम, ठीक है। तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों डी, 1961 से 66 तक दोस्तों हमारी तीसरी पंचवर्षीय योजना चली थी। अगला क्वेश्चन आता है, तीसरी पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था, यानी किस क्षेत्र पर जोर दिया गया था? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। देखिए तीसरी जो पंचवर्षीय योजना थी उस पर दोस्तों आत्मनिर्भर भारत, ठीक है ना, कृषि, उद्योग, इन सभी चीज़ों पर जोर दिया गया था। तो आपसे एग्जाम में कुछ इस प्रकार भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या तो तीनों ऑप्शन में मिल जाएंगे या फिर आपको केवल आत्मनिर्भर भारत दे दिया जाएगा, ठीक है ना, आत्मनिर्भरता, तो वो भी आपको आंसर लगाना है, ठीक है। तो राइट आंसर डी रहेगा आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर। अपना स्कोर जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में इस पूरी वीडियो को देखने के बाद। नौवां क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, तीसरी पंचवर्षीय योजना के समय प्रधानमंत्री कौन थे? और देखिए एक चीज ध्यान रखने वाली है, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना और तीसरी पंचवर्षीय योजना के समय दोस्तों प्रधानमंत्री कौन थे? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। क्योंकि देखिए योजना आयोग जो होता है, होता था दोस्तों पहले, अभी तो नीति आयोग हो गया है, वही पंचवर्षीय योजना बनाता है और उसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। तो ये आपको ध्यान रखने वाली चीज़ है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी। दसवां क्वेश्चन है, पहली पंचवर्षीय योजना अवकाश कब से कब तक रहा? देखिए तीन पंचवर्षीय योजना अवकाश है मेरे प्यारे दोस्तों, नोट करने वाली बात है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं तीनों के तीनों अवकाश, तो ये पॉइंट जरूर नोट कर लेना। पहला पंचवर्षीय योजना अवकाश, दोस्तों पंचवर्षीय योजना अवकाश का मतलब होता है कि जितने समय में ये अवकाश रखा गया उसमें वन ईयर का प्लान चला, यानी कि फाइव ईयर प्लान नहीं चला है, उसमें वन बाई वन ईयर के प्लान चले हैं और वो दोस्तों कुछ ही समय के लिए होता है। तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन ए हो जाएगा 1966 से लेकर के 69 तक, यानी कि तीन साल तक दोस्तों वन वन ईयर के प्लान चले हैं, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछा जाता है कि प्रथम, सेकंड अवकाश और तीसरा अवकाश इस प्रकार से, तो मैं आपको तीनों कवर कराऊंगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, चौथी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बता दीजिए। ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1969 से 73 तक ये हमारी चौथी पंचवर्षीय योजना चली थी, तो राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है भाई, ठीक है ना भाई। चलिए बारहवां क्वेश्चन आता है, चौथी पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र पर जोर दिया गया था, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर दोस्तों रहेगा आत्मनिर्भरता पे जोर दिया गया था। यहाँ पर चौथी पंचवर्षीय योजना में। तो right answer is option A, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार दोस्तों अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, पूछा जाता है। इसरो की जो स्थापना है दोस्तों वो किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? तो थर्टीन का जो राइट आंसर रहेगा दैट इज ऑप्शन डी, चौथी पंचवर्षीय के दौरान ही दोस्तों इसरो की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल दोस्तों क्या रहा है? नाइनटीन सेवेंटी फोर से सेवेंटी एट तक पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल रहा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। दोस्तों कौन सी पंचवर्षीय योजना चार सालों की रही थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करिए इस क्वेश्चन को भी, क्योंकि कोई सी भी पंचवर्षीय योजना दोस्तों चार साल आ, मतलब पाँच साल से कम की नहीं रही, बस एक योजना थी जो चार सालों की रही थी, ठीक है ना। तो इस पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, पांचवी पंचवर्षीय योजना ही है ये, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, पांचवी पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा सी, गरीबी हटाओ। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो वो दोस्तों पांचवी पंचवर्षीय योजना ही है, यानी कि क्वेश्चन को उल्टा करके पूछा जा सकता है, ये पॉइंट भी नोट करने वाला है। सत्रहवां क्वेश्चन है, सबसे पहले रोलिंग प्लान किस पार्टी ने स्वीकार किया था? तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों जनता पार्टी ने, यानी कि सी राइट आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है टीपीपी यानी कि 20 पॉइंट प्रोग्राम गरीबी हटाओ अभियान किस वर्ष में शुरू किया गया था? दोस्तों ये टीपीपी के नाम से भी जाना जाता है, 20 पॉइंट प्रोग्राम के नाम से भी, गरीबी हटाओ के नाम से भी। तो ये कब शुरू किया गया था? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1975 में। ये भी दोस्तों हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, बी राइट आंसर रहेगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, दूसरा योजना अवकाश कब से कब तक आया था? तो देखिए प्रथम हमने देखा, दूसरा योजना अवकाश दोस्तों कब से कब तक रहा? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा 1979 से 80 में, यानी कि एक साल का योजना अवकाश रहा। तो राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है छठी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 1980 से 85 दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल रहा, तो बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है छठी पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों यहाँ पर 21वें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। गरीबी निवारण, आर्थिक विकास, आधुनिक एवं आत्मनिर्भरता, इन सभी चीजों पर दोस्तों जोर दिया गया था छठी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि 21वें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। दोस्तों दिल से बताना मेरी मेहनत आपको कैसी लग रही है। मैं आपके लिए बहुत ही मेहनत करके क्वेश्चंस का कलेक्शन लेके आता हूं, तो आपको बस छोटा सा काम करना होता है, वीडियो को लाइक करना और अपने उन घनिष्ठ मित्र को या भाई को या बहन को शेयर करना जो भी आपके साथ में कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, प्लीज़ उन तक जरूर वीडियो को शेयर कर दिया करें। बाईसवां क्वेश्चन है सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा बी 1985 से 90 के बीच में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है कौन सी पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मॉडल, मिलर मॉडल पर आधारित थी? प्लीज इसको ध्यान से याद रखना, जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी कौन सी पंचवर्षीय योजना? दोस्तों तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सातवीं पंचवर्षीय योजना। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, सातवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में मेरे प्यारे दोस्तों रोजगार, शिक्षा, जन स्वास्थ्य, उपरोक्त सभी पर जोर दिया गया था, यानी कि डी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, तीसरा योजना अवकाश कब से कब तक रहा? मैंने क्या बोला था दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में कि तीन योजना योजना अवकाश मैं आपको कवर कराऊंगा, तीनों आपको याद रखना है क्योंकि तीनों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 1990 और से बानवे, यानी कि दो साल का आपका योजना अवकाश रहा है, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों छब्बीसवां क्वेश्चन है आपका, आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या रहा है? तो छब्बीसवें क्वेश्चन का आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 1992 से 97, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, आठवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? मेरे प्यारे दोस्तों आठवीं पंचवर्षीय योजना में जोर दिया गया था रोजगार वृद्धि पर, आधुनिकीकरण पर, आत्मनिर्भरता पर और उपरोक्त सभी, यानी कि हो जाएगा डी राइट आंसर। ठीक है जी। चलिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, नौवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल दोस्तों क्या रहा है? अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? 1997 से 2002, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है, चलिए नौवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? तो नौवीं पंचवर्षीय योजना में मेरे प्यारे दोस्तों उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मार्क करिए इसको भी, क्योंकि इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में अगर देखने को मिलेगा तो आपको लगेगा कि यार कहाँ से पूछ लिया, कैसे पूछ लिया। चीज़ें हम आपको सब कुछ कवर कराते हैं बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छे तरीके से। पढ़ने वाले का बस आपको थोड़ा सा ध्यान का खेल है कि कितनी मेहनत आप करते हैं पढ़ाई में, कितना ध्यान से आप चीज़ों को सुनते हैं, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। नौवीं पंचवर्षीय योजना में दोस्तों किस पर जोर दिया गया था? न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है दसवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा ये 2002 से दो हज़ार सात तक चली थी। और दसवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था दोस्तों? तो देखिए इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गरीबी और बेरोजगारी को समाप्त करना, अगले दस वर्षों में प्रति व्यक्ति आय को दुगना करना। तो ये उपरोक्त दोनों हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों, सी राइट आंसर इकतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल दोस्तों क्या रहा है? बत्तीसवें का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 2007 से 2012, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा, तीव्रतम एवं समावेशी विकास, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल मेरे प्यारे दोस्तों रहा है 2012 से 17, ठीक है ना।
और बारहवीं पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था? तो पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ये भी दोस्तों तीव्रतम एवं समावेशी विकास पर ही जोर दिया गया था, ठीक है, राइट आंसर डी रहेगा। दोस्तों यहाँ पर छत्तीसवां क्वेश्चन आता है, योजना आयोग को खत्म करके नीति आयोग की किस पंचवर्षीय योजना में बनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। देखिए योजना आयोग ही दोस्तों Five year plan को बनाता है, बनाता था। अभी नीति आयोग दोस्तों पंचवर्षीय योजनाओं को बनाता है, ठीक है ना। बस नाम चेंज किया गया, कुछ चीज़ें चेंज हुई है, उसमें भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता था, इसमें भी दोस्तों अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, बट अब नाम चेंज करके नीति आयोग हो गया है। ये किस पंचवर्षीय योजना में हुआ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों सैंतीसवां क्वेश्चन है, योजना आयोग द्वारा कितनी पंचवर्षीय योजनाएं बनाई गई? कितनी पंचवर्षीय योजना, देखिए योजना आयोग पूछा गया है, ठीक है ना। तो योजना आयोग दोस्तों जब बता दिया कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना में चेंज हो गया था, यानी कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना ही बना पाया था योजना आयोग, ठीक है। तो यानी कि बारह पंचवर्षीय योजनाएं दोस्तों किसने बनाई? योजना आयोग ने। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चन कवर करा रहा हूँ, मजा आ रहा है ना दोस्तों, दिल से लाइक करना और शेयर करना और कमेंट बॉक्स में एक कमेंट जरूर करना। अड़तीसवां क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में हरित क्रांति को जन्म दिया था? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अड़तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, तीसरी पंचवर्षीय योजना में। अगला क्वेश्चन आता है, किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो 39 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चौथी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है, सॉरी 39 का, हाँ डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित योजनाओं में से भारत में उच्चतम वृद्धि दर किस योजना में रही थी? तो देखिए दोस्तों seven point two I think रही थी, 7.2% की वृद्धि दर, और ये रही थी किस पंचवर्षीय योजना में? चालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में, मेरे प्यारे दोस्तों आपको याद रखना है। इकतालीसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस वर्ष किया गया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इकतालीसवें का राइट आंसर हो जाएगा डी, 1952 में। बयालीसवां क्वेश्चन है, भारत में योजना आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो बयालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 1950 में, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं, इस वीडियो का क्वेश्चन है। सबसे पहले तो आप लोग बताइए कि 42 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं। और अब दोस्तों कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताइएगा मेरे प्यारे दोस्तों कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस पर जोर दिया गया था। बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन पूछा है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। अगर आप लोगों ने यहाँ तक ये वीडियो देखी है, कैसी ये वीडियो आपको लगी, कितना मजा आया, ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की इस PDF को आप ले सकते हैं। अगर आप कोई भी बुक पढ़ने में दोस्तों प्रॉब्लम होती है, या फिर देखिए लूसेंट है काफ़ी, मतलब तीस चालीस हज़ार क्वेश्चन होंगे लूसेंट में, उसका ये पूरा निचोड़ है, है ना। तो 6000 क्वेश्चन पढ़िए, स्टैटिक GK भी है इसमें, सारे सब्जेक्ट है, और इससे आप पूरा 90% अपना सिलेबस कवर कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस PDF का, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, क्योंकि यहाँ पे आपको हर चीज़ की वीडियो मिल जाएगी।
और वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कर देना। Thank you so much, bye bye and take care, ख्याल रखें अपना।